यीशु मसीह के नाम से हमारे सभी भाई बहनों का अभिनंदन। आज हमारे साथ अरुणाचल प्रदेश से एक भाई हैं जिनका नाम है अर्जुन रायतो और ये एक टूरिस्ट टैक्सी अपनी खुद की चलाते हैं। तो इनका भी एक बहुत सुंदर मसीही सफ़र रहा है। हमारी मिनिस्ट्री से ये काफ़ी समय से जुड़े हैं, वेबसाइट से, यूट्यूब से मैसेजेस सीख रहे हैं। तो आइए इनकी सुंदर गवाही सुनते हैं। तो सबसे पहले इनका स्वागत करते हैं। तो अर्जुन, आप हमें ये बताइए कि आपका ये मसीही सफ़र कहाँ से शुरू हुआ?
जी भैया, तो सबसे पहले तो मैं आपका और आपके पूरे टीम का धन्यवाद करता हूँ, जो आप लोगों के वजह से मैं उस सच्चे परमेश्वर को जान पाया। तो मेरा नाम, जैसे आपने बताया, अर्जुन रायतो है। मैं अरुणाचल प्रदेश में रहता हूँ और यहाँ मैं मैं छोटा मोटा बिजनेस करता हूँ। तो वैसे तो मैं एक क्रिश्चियन परिवार में पैदा हुआ था। तो मेरा जो बहुत छोटे से उम्र से ही मैं यीशु मसीह के बारे में जानता था, लेकिन एक अधूरा ज्ञान, उसके बारे में मुझे कुछ इतना पता नहीं था। एक धर्मों की तरह मैं उसे मानता था, जैसे बाकी धर्मों में होता है। तो मैं हर उस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करता था जे जो दूसरे धर्मों में होता है, जैसे कि होली, दिवाली, या फिर राखी बंधवाना अपने बहन से और प्रसाद खाना, ये सब में मुझे आनंद आने लगता था। और हमारा जो खुद का जो इवेंट होता था, जैसे क्रिसमस हो गया या फिर न्यू ईयर हो, तो इन सब में भी हम लोग सेलिब्रेट करता था ये कुछ फिल्मी गाने को लगा कर बयान। तो ऐसे करके मैं अपना वो जीवन में चल रहा था, सांसारिक जीवन में। तो उस समय मैं यीशु मसीह को जानता नहीं था। तो एक दिन ऐसा हुआ कि प्रभु हमें उस चर्च से निकाल दिया, मेरे पूरे परिवार को, क्योंकि प्रभु को तो पता था कि एक दिन ये लड़का आगे जाके मुझे स्वीकार कर लेगा, शायद प्रभु को पता था। तो इस वजह से वो मुझे और मेरे परिवार को उस चर्च से निकाल दिया। पर मुझे तो उस सब के बारे में बिल्कुल अंदाजा नहीं था, क्योंकि मैं तो एक संसार से जुड़ा हुआ था, संसारिक जीवन जी रहा था। फिर एक दिन 2008 में आ, मैं पहली बार अपने मम्मी और पापा को छोड़ के अपने बड़े भैया के वहाँ रहने को गया, पढ़ने को गया, वो जो करीब यहाँ से 700 किलोमीटर के आसपास थे, लगभग थे। लेकिन वहाँ जाने के बाद मुझे जो दोस्त मिले, उन दोस्तों के साथ मिलकर मैं एक और नया पाप में प्रवेश करने लगा गया, और वो था शराब पीने में, नशा करने में। वही पाप में वहाँ से शुरू हुआ मेरा जो एक जो सांसारिक जीवन की शुरुआत जो गलत दिशा में मैं बढ़ रहा था। तो क्योंकि इससे पहले जो चर्च में मैं जा रहा था वहाँ शराब के बारे में या फिर इन सब चीज़ों के बारे में कभी कुछ विस्तार से नहीं सिखाता था भैया, कुछ भी नहीं। तो इसीलिए मैं इन सबको पाप भी नहीं सोचता था। तो इन सब में मैं खोया रहता था। तो उसके बाद मैं काफ़ी सालों तक, जैसे दस साल करीब तक मैंने चर्च जाना छोड़ दिया, बाइबल पढ़ना छोड़ दिया वहाँ जाने के बाद। तो इन द, दस सालों में मैं कई बार दो चार बार गया चर्च में, लेकिन वो भी मेरा एक दूसरा मकसद से गया था, क्योंकि उस चर्च में एक आ, एक स्त्री था, जो लेडी था, जो आ, मेरे स्कूल में साथ में पढ़ती थी, तो उसी से अट्रैक्ट होकर ही मैं वो चर्च में जाता था, अन्यथा नहीं। तो वो एक रोमन कैथोलिक चर्च था। फिर 2013 जून मेरे लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट आया भैया। मेरा जो सबसे अच्छा दोस्त था वो पानी में डूबने के कारण उसकी मृत्यु हो गई थी भैया। तो उस समय मैं उन सबको लेके मैं थोड़ा दुखी था और मैं उसी समय परमेश्वर से छोटा सा प्रार्थना किया कि परमेश्वर, ये जीवन क्या है, ये दोस्त जो मैं इससे इतना प्यार करता था, वो इतना छोटा सा उम्र था उनका, तो उनका जो मृत्यु हो गया। तो इन सब चीजों को लेके मैं परमेश्वर से प्रार्थना करने शुरू किया, परमेश्वर को अपने बारे में बताना शुरू किया कि ये जीवन क्या है परमेश्वर मुझे बता। उसके बाद करीब तीन सालों तक मैं अकेला रहा उसी दुख के सहारे, उसी दुखी में। फिर 2016 में मैं एक जॉब की तलाश में था, तो मुझे परमेश्वर ने आशीष की, एक गाड़ी दी मुझे। और मेरा जो जॉब था वो टूर एंड ट्रेवल सर्विस का था, जैसे आपने बताया है। तो उसी समय से मैं परमेश्वर को थोड़ा थोड़ा प्रार्थना करने शुरू किया, चर्च जाना शुरू किया और सारे गलत काम जो मैं करता था, जैसे मैं कुछ गुटखा वगैरह खा रहा था, कुछ शराब के नशे में था, उन सबको मैंने छोड़ दिया। और कभी आज तक उन वहाँ से लेकर आज तक मैंने कभी इन सब चीज़ों को हाथ ही नहीं लगाया भैया। तो इसी दौरान मैं आ, मेरी जो पत्नी है उन्हें मैं एक दोस्त के रूप में मिला। तो हम दोनों काफ़ी अच्छे से बातें करता था, हमारा जो दोस्ती था बहुत अच्छा से चल रहा था। तो उसी बीच में हम एक दूसरे को पसंद भी करता था भैया। तो पसंद करने के वजह से तो मेरी मम्मी और पापा था हम दोनों के परिवार का, तो वो लोग आपस में बात करके हमारी शादी करवा दिया 2018 को, तब हमारी शादी हुई। तो ये तो यही समय था जो मुझे आपके वीडियो मिलने शुरू हुआ भैया। तो क्योंकि उस समय मैं YouTube पर कई सारा गाना सुनता था, कुछ फिल्मी गाने हो या फिर कुछ मसीही गीत भी मैं सुन लेता था। तो उसी दौरान आपका वीडियो मुझे दिखाई देता था। एक दो बार मैं सुन भी लेता था, पर मुझे नींद आ जाता था भैया आपके वीडियो देखने में, क्योंकि उनमें कोई एक्शन तो था नहीं। तो उसके बाद मैं जब भी रात को मुझे नींद नहीं लगता था भैया, तो मैं क्या करता था, उसे एक दवाई की तरह इस्तेमाल करता था आपका वीडियो को। तो जब कभी नींद नहीं या देर रात हो गया तो आपका वीडियो लगा लेता था, तो रात को मुझे जल्दी से नींद लग जाता था। तो इसी तरह मैं <laughs> जी रहा था। तो शायद शैतान को, शैतान तो यही कोशिश कर रहा था कि मैं आपके मिनिस्ट्री से ना जोड़ूं, पर ये तो परमेश्वर का काम था, परमेश्वर का राज था। तो परमेश्वर से तो शैतान जीत नहीं सकता, क्योंकि वो तो परमेश्वर है, सर्वज्ञानी है। तो इसीलिए परमेश्वर ने मुझे आपके मिनिस्ट्री से जोड़ा, जोड़ के रखा और मुझे आनंद आने लगा आपके मिनिस्ट्री को, जैसे जैसे मैं उस मिनिस्ट्री में बढ़ता गया और मैं जैसे जैसे सुनता गया। फिर ऐसे करके मेरा मसीही जीवन वहाँ से शुरू हुआ। फिर 2019 में परमेश्वर ने मुझे आशीष की एक बेटे के जरिए, एक बेटे को देकर। तो एक तरफ तो मैं खुशी था, बहुत खुश था। दूसरी तरफ जैसे आप सब जानते हैं कि उस समय में कोरोना हमारे देश में प्रवेश कर चुका था। उसके बाद कुछ दिनों के बाद तुरंत लॉकडाउन। तो ये लॉकडाउन के बीच में ऐसा काफ़ी सारा समय था कि मैं अपने परिवारों के साथ टाइम स्पेंड कर कर सकूँ, और मैंने किया भी। अ, मैंने परमेश्वर को, पर मैंने परमेश्वर को पीछे कर दिया और मेरे परिवार जो था उनको मैं सबसे आगे प्रायोरिटी में, मेरा जो परिवार था उनको मैंने रखना शुरू कर दिया था। तो जब मैं देखता था अपने पड़ोस में, अपने रिश्तेदारों में, जब भी मैं उन लोगों से जुड़ता था, देखता था, तो वो लोग क्या करता था, वो लोग हमेशा अपने भगवानों से प्रार्थना करता था कि भगवान हमें इस कोरोना से बचा ले। पर मैं तो एक मसीह होने के नाते मैं ये सब कुछ भी नहीं कर रहा था भैया, एकदम मैं संसार में जी रहा था। तो मेरा मन में आया कि नहीं, मैं गलत कर रहा हूँ। तो मैं उसी समय में अपने परिवार को साथ में लेकर उसी रात मैंने प्रार्थना करना शुरू किया, मेरे पत्नी और बच्चों को लेकर। तो प्रार्थना और गीत तो हम गा लेते थे, पर वचन सुनाने के लिए तो वहाँ कोई पास्टर तो था नहीं भैया। तो मैं एक उपाय सोची, क्योंकि परमेश्वर तो मुझे बात कर रहा था एक तरफ से। तो हमने गीत तो गाया और थोड़ी देर प्रार्थना की हमने मिलकर। उसके बाद आपका जो वीडियो है वो वीडियो को मैंने लगा के एक टीवी स्क्रीन में, उसके बाद हमने वो संदेश सुना। वो संदेश सुनने के बाद हमने प्रार्थना की और इस तरह हमें, हमने उस, इसी तरह मैंने एक छोटा सा एक कलेसिया चलाया, चर्च चलाया। तो इससे हमारा विश्वास बढ़ता गया भैया, और प्रभु में हम धीरे धीरे, मैं और मेरे पत्नी और मेरे परिवार पूरे बच्चे के साथ हम सब अभी परमेश्वर में आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म।
तो
ओके। तो एक तो मुझे समझ आया कि जब आपके दोस्त की मृत्यु हुई तब पहली बार आपको ये थॉट आया, ये ख्याल आया कि ये मृत्यु क्यों होती है, परमेश्वर कौन है, उससे पहले तो आप सांसारिक जीवन जी रहे थे, सभी धर्मों के त्योहार मनाते थे, फिर आप रोमन कैथोलिक चर्च भी गए जहाँ पर किसी स्त्री से आपको अट्रैक्शन था इसलिए गए थे।
जी। हाँ जी।
लेकिन ये मृत्यु जब आई सामने, तब आपको ये एहसास हुआ कि इतनी छोटी उम्र में वो मर गया, तो फिर जीवन का अर्थ क्या है।
जी। जी।
<clears throat> मेन बात ये होती है कि मनुष्य जो है वो मृत्यु के बारे में सोचता नहीं है जब वो जी रहा होता है।
हाँ जी।
फिर किसी की मृत्यु होती है अपने घर में, अपने किसी प्रियजन की, तो थोड़ा उसके मन में आता है कि ये मृत्यु क्यों हो गई, ये अलग क्यों हो गया मुझसे। और तब वो कभी कभी सोचता है कि मेरी भी मृत्यु हो जाएगी तो जीवन का अर्थ क्या है। लेकिन ज्यादातर लोग जो है वो थोड़े समय के लिए सोचते हैं, उसके बाद फिर भूल जाते हैं, फिर अपने काम धंधे में लग जाते हैं, दुनिया चलती रहती है। लेकिन आपको ऐसा लगा कि नहीं, मुझे थोड़ा जानना है परमेश्वर को। उसके बाद भी आप सांसारिक जीवन जी रहे थे। तो मेरे को ये जानना है कि जब आप फिल्मी गाने सब YouTube पे देखते थे तो हमारा मैसेज कैसे मिला आपको, संदेश कैसे मिला?
जी भैया। क्योंकि जैसे मैंने बताया था भैया कि मैं काफ़ी फिल्मी गाने के साथ साथ मैंने अ, कुछ अ, जो क्रिश्चियन सॉन्ग्स थे उनमें भी मैं थोड़ा इंटरेस्ट था भैया।
अच्छा।
क्योंकि मैं बचपन से, जैसे मैंने बताया, मैं बचपन से क्रिश्चियन परिवार में पैदा हुआ, तो उन सब चीज़ों में मुझे थोड़ा इंटरेस्ट था। इसीलिए मैंने आपका वीडियो वही, वही में मिला भैया।
ओके, तो आप क्रिश्चियन सॉन्ग सुन रहे थे तो हमारे वीडियो का एक सजेशन आया यूट्यूब की तरफ से, और तब आपने देखा उसको।
हाँ जी।
ओके, तो कुछ याद है कि कौन कौन से मैसेजेस जो शुरू शुरू में जो देखे थे आपने, कौन कौन से मैसेजेस थे वो कुछ याद है?
जी। वैसे तो क्या वीडियो था भैया? जी भैया, वो काफी साल हो गया भैया, तो मैं भूल गया उस वीडियो लोगों को।
ओके, लेकिन मुझे ये जानना है कि जब से आप पहले भी आप मैसेजेस सुनते थे चर्च में, रोमन कैथोलिक चर्च में, दूसरे चर्च में, तो हमारे मैसेजेस में ऐसा डिफरेंट क्या लगा?
काफी सारा डिफरेंट था भैया, क्योंकि आपके संदेश में बहुत सारा बातें जो हमारे उस चर्च में नहीं था, कि जैसे कि उद्धार नहीं खो सकता, इन सब चीज़ों के बारे में, या फिर कभी और आपका जो मैसेज था भैया कि क्या स्त्रियों को चर्च में प्रचार करना ठीक है, सही है, उसके बारे में और भी बहुत सारा अ, कुछ मैसेज था भैया। उसी के आधार पर मैं अ, दूसरे जो चर्च था, हमारा जो चर्च था, उनको मैं जांच करके देखता था भैया, तोल कर देखता था कि इनमें आपके संदेश में था वो जो आप बता रहे थे भैया, उसमें बिल्कुल अलग था। और जो मैंने सुना ही नहीं कभी अपनी इस अ, जो मसीही जीवन में, उन सब बातों को मैंने आपकी संदेश में सुना।
तो हमारे मिनिस्ट्री से जुड़ने से पहले क्या आपको ये मालूम था कि उद्धार क्या होता है?
नहीं भैया, कुछ भी नहीं पता था भैया।
जबकि आप बचपन से चर्च जा रहे थे।
सिर्फ हाँ जी भैया, क्योंकि हमारे चर्च में ऐसा कुछ सिखाता भी नहीं था भैया। वो थोड़ा सा वो लोग मैसेज दे देता था भैया, उतना ही थे भैया।
हम्म हम्म हम्म। तो ये समस्या मैंने हर जगह देखी है कि सब जगह चर्च हैं, बहुत सारे हैं हमारे देश में, लेकिन उन चर्चों में जाने वाले लोगों को उद्धार का मतलब भी मालूम नहीं होता है।
जी।
तो फिर वो चर्च यीशु की नज़र में वो चर्च नहीं है, क्योंकि चर्च का तो मुख्य काम होता है उद्धार के बारे में सुसमाचार सुनाना। अगर वही उनके लोगों को मालूम नहीं है तो चर्च तो फिर एक सामाजिक संगठन हो गया वो, एक सामाजिक व्यवस्था जहाँ लोग मिलते हैं, कुछ बाइबल में से इधर उधर से कुछ पढ़ लेते हैं, कुछ गाने गाते हैं, फिर एक दूसरे से मिलकर घर चले जाते हैं। ये नहीं है यीशु का चर्च। यीशु का चर्च हमेशा वचन पर खड़ा होता है। जहाँ पर वचन नहीं पढ़ाया जाता या गलत शिक्षा दी जा रही है, बाइबल के बाहर गलत चीजें बताई जा रही हैं जो बाइबल में नहीं है या अपनी तरफ से रीति रिवाज बनाए हैं, वो सब चर्च नहीं है। और यही बोझ था हमारी मिनिस्ट्री में जब मेरे को प्रभु ने ये डाला था बोझ कि कोई नहीं सिखा रहा है सच्चाई, चर्चों में नहीं सिखाई जाती है, और इतने सारे लोग हैं जो यीशु का शब्द सुनते हैं, सुनना चाहते हैं, वो भेड़ें जिनके मन खुले हुए हैं, उन तक अपना संदेश पहुंचाओ। यही बोझ उसने मेरे मन में डाला था, जिसकी वजह से हमने ये मिनिस्ट्री शुरू करी थी। तो पहले तो मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि कोई सच्चाई को स्वीकार करेगा। धीरे धीरे करके जब लोग जुड़ने लगे तब मुझे थोड़ा विश्वास हुआ। फिर जब मुझे ये पता चला कि हमारे संदेश अलग अलग दूर दूर के स्टेट्स में, यानी अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, आसाम, मेघालय, यहाँ पर भी लोग सुनते हैं। फिर दूसरी तरफ उधर केरल में, साउथ में, कर्नाटक में, फिर इस तरफ कश्मीर में। तो मुझे बड़ी हैरानी हुई। मैंने कहा, मैं सोचता था कि क्या आप लोगों को हिंदी आती है? मैं सोचता था अरुणाचल वाले, आसाम वाले, उनको तो हिंदी नहीं आती है, तो वो कैसे फिर वहां पर हिंदी के मैसेज सुनते हैं? लेकिन आप तो बड़ी अच्छी हिंदी बोल रहे हैं, आप शुरू से बचपन से आप अरुणाचल में रहे हैं, फिर भी आपकी हिंदी बहुत अच्छी है।
जी।
तो प्रभु ने कुछ सोच समझ के ही ये योजना बनाई और हमारी मिनिस्ट्री को खड़ा किया। आप जैसे लोग जोड़े भाई बहन हमारे साथ। तो मुझे थोड़ा सा कुछ गवाही बताओ, जैसे आपका जो टूरिस्ट टैक्सी है उसमें आप जाते हैं तो सारा दिन उसमें बिजी रहते हैं, तो हमारा संदेश वगैरह कैसे सुनते हैं आप?
जी भैया, मैं अ, मैंने आपको पहले भी व्हाट्सएप पे मैंने लिखा था कि मैं हमेशा, मेरा जो जर्नी था भैया वो आठ घंटे का जर्नी है। तो कभी कभी इस बीच में कुछ समस्याओं के कारण कभी लेट भी हो जाता था भैया। तो मैं हमेशा एक ईयरफोन अपने पास रखता है भैया। तो उसी के जरिए मैं एक्चुअली ये जो एक ईयरफोन है जो ब्लूटूथ वाला, वो इसीलिए नहीं लेता कि उसमें कभी कभी बैटरी चार्ज करना पड़ता है भैया, तो मुझे समस्या भी हो सकता है, कभी भूल भी जाते हैं। तो इसलिए मैं ये वायर वाला एक ईयरफोन लेता है कि कभी भी वो मेरा साथ, मतलब मैं जब भी मौका मिले तब मैं वचन सुनूंगा। तो ऐसे करके वो आठ घंटा का जो जर्नी है भैया, जो सफर था, मैं अपने पैसेंजरों के साथ रहता था। तो उसी बीच मैं अपना फोन को आपके वीडियो से कनेक्ट करता था और आपके वीडियो को सुनकर ही मैं जाता था। और करीब वहाँ तक मैं अपने वो जगह तक पहुँचते पहुँचते करीब दस वीडियो तो मैं बिल्कुल सुन लेता था भैया। और जहाँ भी मुझे डाउट रहता था, और एक ही वीडियो भैया जो मैं कई बार सुना, हर दिन मेरे लिए वही वीडियो में एक नया चीज मुझे सुनने को मिलता है, नया चीज मुझे जानने को मिलता है भैया आपका उसी वीडियो में, भले वो पुराने वीडियो था भैया, मैंने कई बार देखा।
ओके।
तो इसी तरह मैंने अपने पैसेंजरों को भी मैं कुछ कुछ बातों को बताना शुरू किया जब भी मुझे मौका मिलता है।
तो कोई कोई पैसेंजर था जिसने कुछ सवाल पूछे हो, कुछ इंटरेस्टिंग बात बताई हो आपको?
नहीं, ऐसा एक पैसेंजर था भैया कि वो मुझे बियर पीने के लिए ऑफर कर रहा था भैया। उस समय वो सिंगल ही था। तो ऐसा हुआ कि मैं उसे मना किया कि नहीं भैया, मैं ये सब नहीं करता, मैं एक मसीह हूँ, मसीही लड़का हूँ। तो वो भी मुझे जवाब दिया कि अरे भाई, मैं भी एक क्रिश्चियन हूँ। तो मैंने ज़्यादा कुछ नहीं बोला, उसके तरफ थोड़ा मुस्कुराया और मैंने बोला भैया मैं बाइबल के आधार पर मैं चलता हूँ मेरा जीवन को। तो वो उसके बाद ज़्यादा कुछ सवाल नहीं पूछा भैया, वो उसके बाद अपना टॉपिक ही चेंज कर दिया भैया। वो समझ गया कि ये लड़का, ये बंदा जो है वो बाइबल के आधार पर चलते हैं।
हाँ। हम्म। तो ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि वो किसी भी कारण से क्रिश्चियन नाम के किसी परिवार में पैदा हो गए हैं जो अपने आप को क्रिश्चियन कहते हैं, तो वो क्रिश्चियन हो गया। और ज़्यादातर हमारे देश में लोग यही सोचते हैं कि जो भी चर्च में जा रहा है वो क्रिश्चियन है, लेकिन जबकि बाइबल सिखाती है कि ऐसा है नहीं। जिसने अपने पापों से मन फिराकर सारे पापों की क्षमा मांगकर यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता स्वीकार किया हो कि यही मेरा एकमात्र परमेश्वर है और मैं इसके वचन पर ही चलूंगा जीवन भर, चाहे कुछ भी हो जाए, सिर्फ वही क्रिश्चियन होता है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो हमारे देश में बहुत कम क्रिश्चियन है, लेकिन किसी को मालूम नहीं है ये बात। हम कोशिश करते हैं अपने वीडियो से समझाने की, बताने की, तो कुछ लोगों को समझ भी आता है। तो एक सवाल ये है कि आपकी जो वाइफ थी, जब आपकी शादी हुई तब वो क्रिश्चियन थी, वास्तव में क्रिश्चियन थी, वो मसीही थी क्या? उनका उद्धार हो गया था?
वो भैया, वो जैसे मैं क्रिश्चियन था बचपन से, मैं जैसे मैंने बताया आपको, उसी तरह वो भी बचपन से एक क्रिश्चियन फैमिली से बिलोंग करते थे।
हम्म।
पर उनका मेरे मान मेरे सोचने में से तो वो उनका उद्धार नहीं हुआ था भैया, क्योंकि जब भी मैं उसका जीवन देखता था, वो एक सांसारिक जीवन की तरह उनका जो लाइफ स्टाइल था भैया, वो चर्च में जाना, उनको कुछ कुछ जो प्रोग्राम होता था जैसे मदर्स डे, फादर्स डे, इन सब का वैल्यू उसके लिए ज़्यादा था भैया।
हम्म।
तो मैंने उनको कई बार वचन सुनाया और मैं आपका जो वचन था उनको मैं शेयर करने लगा उसको, तब उन्होंने सुना और आज वो स्टैंड लेते हैं भैया बहुत जगह पे, और उनका विश्वास भी बढ़ गया है।
तो उनको भी हिंदी समझ में आती है?
हाँ जी भैया।
अच्छा, तो उन्होंने नहीं बोला भैया के मैसेज तो बहुत बोरिंग है, इसमें तो कोई पिक्चर भी कोई कोई पिक्चर्स नहीं है, कोई वीडियो नहीं डालते, सीधा बोलते रहते हैं, ऐसा नहीं बोला?
वो कई बार बोला भैया, वो मैं उसको कहता था कि आप भैया का वचन को सुनो और कभी जब भी मौका मिले अपने जो बहन लोगों के बीच में, भाई लोगों के बीच में, जो छोटे भाई है उनका, तो जैसे बच्चों के साथ में, तो आप वो वचन को आप उनको सिखाइए। तो वो कहता था कि काफी लंबा संदेश देते हैं भैया और मुझे समझ में भी नहीं आता इतना <laughs> ऐसे बोलते थे भैया।
हाँ।
पर मैं उनको उनके लिए हमेशा प्रार्थना करता था और उनको समझाता था कि आप हमेशा जब भी मैसेज सुनते हैं ना, उससे पहले आप दो मिनट बैठिए और सच्चा मन से आप प्रार्थना कीजिए परमेश्वर से, क्योंकि परमेश्वर ही है जो आपको ये संदेश को सीख- समझने के लिए सहायता करेगा।
हाँ।
तो इसी तरह वो वचन में बढ़े और प्रार्थना करके हमेशा आपका संदेश सुना और उन्होंने कई जगह स्टैंड भी लिया हुआ है।
ओके, तो आज आप दोनों अ, सच्ची मसीहत को समझ गए हैं, दोनों का उद्धार हो गया है और दोनों अब एक मसीह परिवार खड़ा कर रहे हैं, अपने बच्चों को सिखा रहे हैं।
जी।
ओके, तो, तो जो आप काम करते हैं, बिजनेस करते हैं, उसमें जैसे हमने बताया कि मसीहत के लिए स्टैंड लेने पड़ते हैं, तो ऐसी कोई घटना आपको याद है जो जहाँ पर आपने स्टैंड लिया अपने बिजनेस में?
हाँ जी भैया, अ, हमारे यहाँ पे जैसे कि मैं तो ड्राइविंग लाइन से था, तो क्या होता था भैया, ये सितंबर महीना में एक अ, कोई हिंदू लोग का एक फेस्टिवल आता है, जैसे विश्वकर्मा बोल के एक पूजा, वो लोग हर एक जो भी गाड़ी से लेके या फिर कुछ भी लोहा जो भी होता है उन सब चीजों को वो लोग, हाँ जितने भी औजार टूल्स, तो वो लोग पूजा करते हैं।
हम्म। हाँ, औजार जितने भी टूल्स होते हैं उनकी पूजा करते हैं।
तो मुझे भी वो लोग बुलाता था क्योंकि मैं भी एक तरह से वहाँ का स्टाफ था भैया। तो मैंने उन सब जगहों में खड़ा ले, खड़ा करना शुरू किया भैया कि मैंने ये मैं नहीं कर सकता, मैं सच्चा परमेश्वर को जानता हूँ, उसके लिए ये सब कुछ भी मायने नहीं रखता है। मैं ये सब चीज उनको बताने शुरू किया तो वो लोग दुखी हो जाता था कई बार मैं- क्योंकि वो लोगों को आदत था हर चीजों में घुल मिलने का, तो उनमें ज्यादा फर्क नजर नहीं आता था। मेरे जो बाकी क्रिश्चियन जैसे बाकी क्रिश्चियन लोग, बहुत सारा क्रिश्चियन है भैया जो उन सब उन लोगों के साथ में समझौता कर लेता था, पर मैं बिल्कुल अलग था उनमें से। जब से मैंने आपका संदेश शुरू सुनना शुरू किया तो मैंने अपना जीवन को पूरा बदल दिया भैया उन सब चीजों से। तो वहाँ मैंने स्टैंड लेना शुरू किया। और कई बार वो लोग प्रसाद लेकर आते थे भैया, जब भी मैं उनके बीच में जब भी बैठा था तो वो लोग जैसे इवनिंग टाइम को उन लोग अपना जो दुकान होता है, दुकान वगैरह उन सबको वो लोग एक अग, अ, मोमबत्ती ऐसे कुछ जलाते हैं ना भैया।
अगरबत्ती से। हाँ।
जी अगरबत्ती से। तो उसके बाद वो लोग कुछ प्रसाद देते थे, तो मैं वहाँ भी मैंने मना किया कि नहीं भैया मैं ये नहीं ले सकता। तो फर्स्ट पहले पहली बार तो उन्होंने दुखी, उनके मन में थोड़ा दुख रहता था, लेकिन फिर कुछ समय के बाद वो समझ गया कि ये बंदा बिल्कुल अलग है, तो वो मुझे फोर्स नहीं करते थे।
हम्म। हाँ, लेकिन आपके काम में कोई दिक्कत तो नहीं हुई? आपका जो काम था ऐसा तो नहीं हुआ कि सबने बोला कि भाई ये तो क्रिश्चियन बन गया, ये अलग हो गया, तो इस, इसके पास हम नहीं जाएंगे किसी काम के लिए, इसको टूरिस्ट टैक्सी इसका हायर नहीं करेंगे, ऐसा कुछ हुआ आपके साथ?
नहीं, मैं प्रभु का धन्यवाद करता हूँ कि जो मेरा जितना भी क्लाइंट था वो सब मुझे बहुत पसंद करता था, क्योंकि मैं सच्चा रास्ते पर था पर भैया, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता था और जो भी फेयर होता था भैया, मैं हमेशा एक रीजनेबल प्राइस में ही मैं उनके साथ डील करता था भैया, जो भी मेरा क्लाइंट था। तो इस वजह से वो लोग मुझे बहुत पसंद करता था जो मेरे क्लाइंट थे। तो इन सब जगहों में वो लोग मुझे प्यार करते थे।
हम्म। तो यही मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जितने भी लोग हमारे मिनिस्ट्री से जुड़े हैं, हम उनको ये बताते हैं कि यीशु मसीह के लिए खड़ा होना सीखिए, नम्रता से उन बातों के लिए मना करना सीखिए जो अन्य धर्मों से जुड़े हैं, अन्य देवी देवताओं से जुड़े हैं, क्योंकि हम किसी भी रीति से उनके धर्मों के जो रीति रिवाज हैं या देवी देवता हैं उनकी पुष्टि नहीं कर सकते उनमें शामिल होकर। हम अपना स्टैंड लेते हैं कि हमारा जो विश्वास है एकमात्र सच्चे परमेश्वर यीशु मसीह पर है, उसके अलावा हम नहीं मानते कि कोई परमेश्वर है। इसलिए जाहिर सी बात है कि जो भी आप लोग कर रहे हैं, हमारी नज़र में ऐसा कोई देवी देवता है नहीं, ये हमारा विश्वास है, हमें आपके विश्वास से कोई आपत्ति नहीं है। तो जब हम स्टैंड लेते हैं तो शुरू शुरू में दिक्कत होती है, लोग नाराज होते हैं, लोग हमसे थोड़ा दूर होते हैं, लेकिन धीरे धीरे जब वो देखते हैं कि एक मसीह का चरित्र जैसे अर्जुन का है, एकदम सच्चा और सीधा है, और ये किसी से झूठ नहीं बोलेगा, किसी को धोखा नहीं देगा, ज्यादा किराया नहीं बताएगा, किसी तरह की हेराफेरी नहीं करता, और वक्त पड़ने पर अपने दोस्तों की मदद करता है, हर तरीके से वो मनुष्य जो है वो इतना भला है कि वो लोग इस बात से इनकार नहीं कर पाते हैं कि अर्जुन अच्छा आदमी है, इसलिए हम लोग उससे अपना व्यवहार रखेंगे, दोस्ती रखेंगे और काम जो है वो करते रहेंगे। तो होता क्या है कि धीरे धीरे वो सम्मान करना सीख जाते हैं कि अर्जुन का विश्वास जो भी है वो अलग है, लेकिन हमारे को उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बढ़िया आदमी है। और मैं यही चाहता हूँ कि हमारी मिनिस्ट्री से जितने भी लोग जुड़े हैं उनका चरित्र अर्जुन की तरह हो, और जितने भी आपने गवाहियां देखी सब एक ही बात बताते हैं कि हम यीशु के लिए जब से खड़े होने शुरू हुए तो लोगों को समझ आना शुरू हुआ कि मसीहत क्या है। जैसे उन्होंने बोला अपने पैसेंजर को, उन्होंने बोला भाई मैं सच्चा मसीही हूँ, मैं बाइबल पर चलता हूँ, मैं बियर नहीं पी सकता हूँ। तो वो पहली बार सोचेगा कि ऐसे भी मसीही होते हैं। हमारी जो इमेज है मसीहत की वो लोगों तक पहुंची क्यों नहीं है? क्योंकि हम स्टैंड नहीं लेते हैं। तो मुझे खुशी है अर्जुन की, मैं यहाँ बैठा हूँ दिल्ली में, आप अरुणाचल प्रदेश में हैं, इतनी दूर हैं, लेकिन इस YouTube के माध्यम से आपने हमारा संदेश सुना और उस वचन ने जो परमेश्वर का है उसने आपके जीवन में कार्य किया।
आपकी सारी बुरी आदतें छूट गई, शराब हो, व्यभिचार हो, गुटखा हो, बुरी फ़िल्में, फिल्मी गीत, ये सब कुछ छूट गया और आपकी वाइफ भी उसी रास्ते पर आ गई। यही हमारे मिनिस्ट्री का उद्देश्य था कि लोगों के जीवन बदलें और वो सच्चे परमेश्वर से जुड़ सकें और मृत्यु के बाद निश्चित तौर पर यीशु के बलिदान से मिलने वाले उद्धार के कारण वो निश्चित तौर पर स्वर्ग जा सके। अगर ये होता हुआ हमें कहीं दिखाई देता है तो सच में हमें बहुत खुशी होती है, हमें लगता है कि हमारे मिनिस्ट्री का कोई उद्देश्य पूरा हो रहा है। तो अर्जुन, आपकी ये गवाही बहुत सुंदर थी। आने वाले समय में हम और भी गवाहियाँ सुनेंगे आपसे और आपकी वाइफ से, और जैसे प्रभु हमें रास्ता दिखाएगा, हमारा जो टाइम फिक्स किया आपसे मिलने का, उस टाइम हम आपसे मिलेंगे। बहुत खुशी होगी हमें। तो इस गवाही के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सभी भाई बहनों को यीशु मसीह के नाम से अभिनंदन। आमीन।